आज जो मैं बना रही हूँ उसे अपने मील्स में ज़रूर शामिल करें। सैलेड खाना सेहत के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है और जब सैलेड में एवोकाडो हो तो सैलेड का स्वाद काफ़ी बढ़ जाता है। फिर फटाफट बनाते हैं avocado mix salad. Hello friends, मैं हूं shweta, Shweta's kitchen में आप सभी का स्वागत है। सैलेड में किन किन सब्जियों की कितनी क्वांटिटी रखनी है वे आप पे डिपेंड करता है। मैं यहाँ एक खीरे को छीलकर काट ले रही हूँ। और हाँ, सैलेड को काटने से पहले सभी को अच्छे से वॉश कर लें, उसके बाद ही इसे काटना शुरू करें। जिन जिन सब्जियों को यूज़ कर रहे हैं सैलेड में तो उसकी शेप किस तरह की रखनी है वो आप पे डिपेंड करता है। सैलेड को कलरफुल दिखाने के लिए ढेर सारी सब्जियों का यूज़ करें, वो अट्रैक्टिव के साथ टेस्टी भी होता है। ये सिंपल सी recipe है लेकिन हमारे सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। मैं इस सैलेड में cucumber, carrot, onion, tomato, fresh coriander और एवोकाडो डाल रही हूँ। एवोकाडो को बटर फ्रूट भी बोलते हैं। अब मैं एवोकाडो काट रही हूँ तो इसे काटना बहुत ही इजी है। पहले राउंड शेप में इसे काट लूँगी, ट्विस्ट करके इसे ओपन करूँगी, उसके बाद इसके सीड को निकाल दूँगी। दोनों साइड के एवोकाडो काटने के बाद अब सभी चीज़ों को मिक्स करने का टाइम है। मिक्स करने के लिए बड़े बाउल में सारे कटे हुए चीज़ों को डाल दूँगी। सभी को डालने के बाद इसे टेस्टी बनाने के लिए एक पूरा नींबू का रस डालूंगी। ऑलिव ऑयल ऐड करी हूँ एक चम्मच, स्वाद अनुसार नमक डाल रही हूँ और ब्लैक पेपर पाउडर डाल रही हूँ क्रश किया हुआ हाफ चम्मच। अब सभी को अच्छे से मिक्स कर दूंगी। बस ये हेल्दी सैलेड हमारा बिल्कुल खाने के लिए तैयार है। तो इसे टेस्ट करके देख लेते हैं कैसा है। देखकर काफ़ी टेस्टी लग रहा है ये कलरफुल सैलेड। चलिए टेस्ट करते हैं। मैं बहुत ही एक्साइटेड हूँ खाने के लिए। तो ये टेस्ट में काफ़ी अच्छा है। सब्जियों का जो फ्रेश सब्जियों का क्रंच है बहुत ही अच्छा लग रहा है। यदि आप इस वीडियो को देखकर एंजॉय किए मेरी recipe को तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें फ्रेंड एंड फैमिली के साथ एंड बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। अब मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।